नमस्कार, आप देख रहे हैं JanbhawnaTimes, आपके साथ मैं हूं अंकिता। पंजाब नेशनल बैंक के साथ तेरह हजार करोड़ रुपए की धोखाधड़ी करने वाले वांटेड हीरा कारोबारी मेहुल चौकसी को इंटरपोल से बड़ी राहत मिल गई है। चौकसी का नाम इंटरपोल के रेड नोटिस के डेटाबेस से हटा दिया गया है। इस पूरे घटनाक्रम पर सीबीआई ने चुप्पी साध ली है, लेकिन aam aadmi party इसको लेकर मुखर हो गई है। aam aadmi party के राज्यसभा सांसद raghav chadha ने मंगलवार को दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर केंद्र की bjp सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने bjp पर निशाना साधते हुए कहा कि bjp की जांच एजेंसियां विपक्ष के नेताओं पर हावी रहती है, झूठे मुकदमे करके जेल में डालती है, बड़े आर्थिक अपराध करने वाले से सांठगांठ कर लेती है। उन्होंने bjp पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा कि मेहुल चौकसी को bjp बचा रही है। मेहुल और नीरव मोदी ने साढ़े तेरह हजार करोड़ का घोटाला किया। मेहुल को कैरेबियन देश एंटीगुआ में नागरिकता देने के लिए भारत सरकार ने नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दिया है। इंटरपोल ने रेड कॉर्नर नोटिस कैंसिल कर दिया है। उन्होंने कहा कि मेहुल चौकसी ने तेरह हजार पाँच सौ करोड़ का घोटाला किया। bjp शासन के समय बार-बार पीएमओ को इसके बारे में अवगत कराया गया, लेकिन उसे पकड़ा नहीं गया। उल्टा उसे रेड कार्पेट एस्केप दे दिया गया, उसे दूसरे देश में नागरिकता दिलवाई गई। उन्होंने कहा कि मैं पूछना चाहता हूं कि कितना पैसा दिया मेहुल चौकसी ने bjp को।
मैं आपको बता दूं कि जो जो आपराधिक आर्थिक अपराधी होते हैं, इकोनॉमिक फ्यूजिटिव्स होते हैं, आर्थिक भगोड़े होते हैं, उनके खिलाफ उनकी सरकारें, अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियां, इंटरपोल जैसी एजेंसियां को सबूत देती हैं। उन सबूतों के आधार पे इंटरपोल रेड कॉर्नर नोटिस जारी करता है। रेड कॉर्नर नोटिस दुनिया की एक सौ पचानवे देशों को जारी किया जाता है और एक सौ पचानवे देशों में एक सूचना दी जाती है कि ये अपराधी है, इसने भारत सरकार का इतना हजार करोड़ का नुकसान कर दिया, हिंदुस्तान के लोगों का चौदह हजार करोड़ रुपए चूना कर दिया, चूना लगाकर फरार हो गया। अगर ये शख्स आपके देश में घूमता पाया जाए तो इस शख्स को पकड़ के जेल में डालो, हमारी सरकार को बताओ, हम आएंगे और उसे अपने देश ले आएंगे और कानून के तहत उसके खिलाफ मुकदमा चलाकर जेल भेजेंगे। ये होता है रेड कॉर्नर नोटिस। मुझे बताते हुए बहुत दुख है कि केंद्र में बैठी सरकार, जिसकी ईडी सीबीआई रोजाना विपक्ष के नेताओं को पकड़ने में तो अपनी सक्रियता दिखाती है, वो मेहुल चौकसी के खिलाफ सबूत इकट्ठा करके इंटरपोल को नहीं सौंप पाई, क्योंकि भारत सरकार ने मेहुल चौकसी के खिलाफ एक मग-, मजबूत केस इंटरपोल को नहीं सौंपा। उसके चलते इंटरपोल ने रेड कॉर्नर नोटिस जो मेहुल चौकसी के खिलाफ जारी किया गया था उसे रद्द कर दिया।
चड्ढा ने कहा कि आर्थिक भगोड़ा के खिलाफ इंटरपोल रेड कॉर्नर नोटिस जारी करती है, जिसके तहत गिरफ्तारी होती है। अगर देश सबूत सहित शिकायत करे, लेकिन मोदी सरकार मेहुल चौकसी के खिलाफ सबूत इकट्ठा करके नहीं सौंप पाई। इंटरपोल ने इसलिए रेड कॉर्नर नोटिस रद्द कर दिया। bjp 13,500 करोड़ का बैंक स्कैम करने वाले मेहुल चौकसी को रेड कार्पेट ट्रीटमेंट दे रही है। मोदी सरकार ने मेहुल चौकसी को एंटीगुआ की नागरिकता दिलाने के लिए एनओसी दी। सीबीआई, ईडी इंटरपोल को कोई ठोस सबूत देने में विफल रही, जिसके बाद इंटरपोल ने रेड कॉर्नर नोटिस हटाया। raghav chadha ने पूछा है कि किस मंत्री ने मेहुल चौकसी को भगाया, मेहुल चौकसी ने bjp को कितना चंदा दिया, मेहुल चौकसी को दूसरे देश की नागरिकता के लिए एनओसी क्यों दी गई। उन्होंने पूछा कि क्या मेहुल चौकसी ने bjp ज्वाइन कर ली है? मोदी सरकार इंटरपोल को ठोस सबूत क्यों नहीं पेश कर पाई? क्या नीरव मोदी और विजय माल्या भी bjp ज्वाइन करेंगे? देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। नमस्कार।